गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी आज हमारे बीच में है DR.ANSHUL MAHAJAN, consultant psychiatrist LUDHIANA से, और आज हम डिस्कस करेंगे स्मार्टफोन एडिक्शन। तो डॉक्टर साहब, आप बताएँ कि जो स्मार्टफोन का इस्तेमाल है इसके बारे में कुछ जानकारी दें।
देखिए नमस्कार, थैंक यू आपने अपने मुझे शो में बुलाया। तो मैं स्मार्टफोन की जानकारी आप सबको बताना चाहूँगा, दर्शकों को भी बताना चाहूँगा। देखिए, जैसे पानी पीना ज़रूरी है इंसान के लिए, खाना खाना ज़रूरी है, प्रॉपर स्लीप लेना ज़रूरी है, उसी प्रकार स्मार्टफोन एक प्रकार की नेसेसिटी बनता जा रहा है। स्मार्टफोन का यूज़ डे बाय डे बढ़ता जा रहा है, बच्चों में भी बढ़ता जा रहा है, टीनेज में भी बढ़ता जा रहा है और अडल्ट्स में भी बढ़ता जा रहा है।
सी आज तो डॉक्टर साहब जैसे स्मार्टफोन है, चाहे आपकी कम्युनिकेशन है, व्हाट्सएप है, फेसबुक है, ईमेल्स हैं, तो आज तुम स्मार्टफोन के बिना रह ही नहीं सकते।
जी हाँ, मैंने बताया ना, एक किस्म की नेसेसिटी बन गई है।
तो जब नेसेसिटी बन गई है, तब हमने इसका इस्तेमाल करना ही है, तो इसके ज़्यादा इस्तेमाल करने से क्या नुकसान है?
देखिए, स्मार्टफोन ज़्यादा इस्तेमाल करने से मैं बताना चाहूँगा बहुत से नुकसान होते हैं। अगर बच्चा या बच्चा स्मार्टफोन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहा है, वह पढ़ाई पे फोकस नहीं कर पाएगा, ठीक है, उसके अलावा वह खेल कूद पे ध्यान नहीं दे पाएगा। नंबर थ्री, अपने खाने पीने का ध्यान नहीं रख पाएगा। यदि रात को बारह बजे के बाद फ़ोन यूज़ करते हैं तो उनमें नी-, नींद की प्रॉब्लम देखी जाती है। बहुत से बच्चे, बहुत से पेरेंट्स बताते हैं कि सर हम बच्चों से फ़ोन स्नैच करते हैं तो उनमें चिड़चिड़ापन बढ़ जाता है, उनमें डिप्रेशन के लक्षण आने शुरू हो जाते हैं। कुछ, कुछ बच्चे या कुछ पेरेंट्स घबराहट के सिम्टम्स भी रिपोर्ट करते हैं। देखिए, रात को तो बिल्कुल भी फ़ोन इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बिकॉज एक हमारा हार्मोन होता है मेलाटोनिन, जो कि एक स्लीप साइकिल को रेगुलेट करता है। रात को फ़ोन यूज़ करने से मेलाटोनिन का प्रोडक्शन कम हो जाती है। सी, mobile phone, अ, लाइट एमिट करता है, बॉडी कंफ्यूज हो जाता है, जिसके कारण मेलाटोनिन सिक्रीशन कम हो जाती है और नींद ऑटोमेटिकली ख़राब हो जाती है। इसके अलावा आप काम पे ध्यान नहीं लगा पाते हो, फैमिली से टाइम स्पेंड नहीं कर पाते हो, फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड नहीं कर पाते हो, सारा दिन फ़ोन पे लगे रहते हो, ठीक है। जो बच्चे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं उनकी विजन भी पुअर हो जाती है। जो ज़्यादा फ़ोन इस्तेमाल करते हैं, ईयरफोन का इस्तेमाल करते हैं, उनमें हियरिंग की प्रॉब्लम भी आ सकती है, ठीक है। अटेंशन स्पैन, मतलब कि एक चीज़ को सब, ध्यान से नहीं कर पाते हैं, अटेंशन स्पैन कम हो जाता है उनमें। इसके हेल्थ हैजर्ड्स भी बहुत से हैं। लोग कहते हैं कि रेडिएशन एमिट होती हैं और हेडेक की प्रॉब्लम लोगों में प्रेसिपिटेट हो जाती है, या कुछ लोगों में माइग्रेन की प्रॉब्लम प्रेसिपिटेट हो जाती है। ये भी देखा गया है कि हमारा फ़ोन जैसे कॉन्स्टेंटली हम स्मार्टफोन ऐसे करके यूज़ करते हैं तो हमारे नेक पेन भी हो सकता है। कांस्टेंट प्रेशर पड़ता है स्पाइनल कॉर्ड में, तो उसके कारण हमारा नेक पेन और नेक पेन हो सकता है। या फिर कुछ कंडीशन, कंडीशन होती है ऑक्सीपिटल न्यूरैल्जिया, वह भी प्रेसिपिटेट हो जाती है स्मार्टफोन के यूज़ से।
डॉक्टर साहब, मैंने कई बार देखा है कि लोग कार चलाते हुए, मोटरसाइकिल चलाते हुए भी स्मार्टफोन का इस्तेमाल साथ साथ करते हैं। ये कितना नुकसानदेह है?
जी हाँ, ये तो बहुत ही बहुत नुकसानदायक बात है और ये बहुत अच्छी बात आपने पूछी है। देखिए, पेडेस्ट्रियन अगर ध्यान फ़ोन का यूज़ इस्तेमाल करे और नीचे ना देखे, कोई गड्ढा है तो वो स्लिप कर जाएगा, या अगर कोई गाड़ी वाला फ़ोन इस्तेमाल करे और आगे ना देखे तो कोई कार क्रैश या कार इंजरी किसी का एक्सीडेंट कर सकता है। और यदि कोई फ़ोन टेरेस पे या कोई रूफ टॉप पे यूज़ कर रहा हो तो ये ना देखे तो उसका भी एक्सीडेंट हो सकता है।
डॉक्टर साहब, कई बार मैंने देखा है रेस्टोरेंट्स में, क्लब्स के में या स्कूल कॉलेजेस में बच्चे एक जगह बैठे होते हैं, आपस में बातचीत नहीं कर रहे, परिवार के मेंबर्स एक डाइनिंग टेबल पे बैठे हैं, आपस में कम्युनिकेशन नहीं कर रहे और सारे सारे अपने स्मार्टफोन पे बिजी हैं। इसका एक सोशल लाइफ में या एक कम्युनिकेशन में क्या डिफ़िकल्टी आती है?
देखिए, जब आप स्मार्टफोन को ज़्यादा यूज़ करेंगे आपका कम्युनिकेशन स्किल्स पुअर हो जाएंगे, आप सोशली आप इनएक्टिव हो जाएंगे, आप फ़ोन में ही फ़ोन में ही आप अपने आप में बिजी रहेंगे, सब सोशली कट ऑफ हो जाते हैं, प्रॉपर कम्युनिकेशन हो नहीं पाती है, ना फिर फ्रेंड से हो पाती है, ना फैमिली से हो पाती है, ना नियर एंड डियर बाय से हो पाती है, जो कि इसका मुझे लगता है बहुत बुरा इम्पैक्ट पड़ता है।
दोस्तों, आज हमारे बीच में थे DR.ANSHUL MAHAJAN। इन्होंने स्मार्टफोन मिसयूज़ के बारे में या स्मार्टफोन के ओवर यूज़ के बारे में या डिपेंडेंस के बारे में बताया। Thank you very much doctor साहब।
Thank you so much.